हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एक और वीडियो में। तो आज हम बात करने वाले हैं t800 ultra smart watch के बारे में। दोस्तों ये वॉच चार्ज नहीं हो रही है, तो आज मैं आपको रिपेयर करके बताने वाला हूं कि आपको इसको कैसे सही करना है, चार्जिंग की जो प्रॉब्लम है उसको कैसे सही करना है। तो आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड अमेजिंग होने वाली है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, स्टेप बाय स्टेप पूरा वीडियो देखें, वरना आपके कुछ भी समझ में नहीं आएगा। चलिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा इस वॉच का। तो यहाँ पर बैक साइड से आपको इसको ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको पीछे की साइड राउंड हुआ तार मिलेगा दोस्तों, जिसकी मदद से वॉच चार्ज होती है। तो आपको इसको अच्छे से सेट कर देना। मैंने यहाँ पर टेप लगा दिए। उसके बाद यहाँ पर आपको छोटा सा एक बोर्ड भी नजर आएगा दोस्तों। तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस इसमें देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर बारीक सी एक आईसी दिखाई देगी, जो चार्जिंग आईसी है दोस्तों, जिससे आपको चार्जिंग की प्रॉब्लम आ रही है, जिसके कारण आपको इसको क्लीन कर लेना है दोस्तों। अगर आपको क्लीन करने के बाद भी चार्ज नहीं होती है तो आपको इसको थोड़ा सा हिट कर लेना है दोस्तों। मशीन आती है हिट मशीन, उससे आपको हिट दे लेनी है इस पर। उसके बाद यहाँ पर आप जैसे इसको हिट दे देंगे, उसके बाद यहाँ पर आपकी जो वॉच है वो चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, हमने यहाँ पर काम कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर इस वॉच को पैक कर लेते हैं। तो चलिए पैक कर लेते हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पर टच और डिस्प्ले देखने को मिल जाती है इसमें, जो कि काफ़ी अमेजिंग लग रही है, बहुत ज़्यादा छोटी है। अगर आपकी डिस्प्ले या टच ख़राब हो जाती है तो इसकी कहीं भी रिपेयर नहीं होगी, आपको ये वॉच फेंकनी पड़ेगी दोस्तों। तो यहाँ पर चार्जिंग की प्रॉब्लम थी तो हमने यहाँ पर आसानी से रिपेयर कर लिए। तो अब हम इसको पैक कर लेते हैं स्मार्ट वॉच को। तो देखिए दोस्तों, आराम से इसको पैक कर लेना है कि इसके जो पार्ट्स है वो बहुत ही ज़्यादा कीमती पार्ट्स है, ये आपको कहीं नहीं मिलेंगे। तो इसको बिल्कुल आराम से पैक करना है और आराम से इस वॉच को खोलना है आपको। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये पैक हो चुकी है। तो चलिए अब हम इसको चार्ज लगाकर देख लेते हैं कि ये वो चार्ज हो रही है या फिर नहीं हो रही है, रिपेयर हुई है या नहीं हुई है। तो चलिए दोस्तों, चार्ज लगाकर देख लेते हैं इसको। तो देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर इस वॉच को चार्ज लगा दिया है और ये चार्जिंग का जो चलने लग चुकी है। देखिए दोस्तों, ये वॉच चार्ज होना स्टार्ट हो चुकी है, जो कि काफ़ी अच्छी तरीके से रिपेयर हो चुकी है, एकदम परफेक्ट हो चुकी है। तो आप भी इस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं इस वॉच को। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे अमेजिंग वीडियो और देखने के लिए।